नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप लोगों को चित्रकूट धाम में मौजूद महात्मा गांधी चित्रकूट ग्रामोदय विश्वविद्यालय का भ्रमण कराने जा रहा हूँ। इस विश्वविद्यालय की नींव लगभग सन 1990 के आसपास हमारे संत शिरोमणि श्री नानाजी देशमुख जी के द्वारा रखी गई थी। शुरुआत के दौर में ये विश्वविद्यालय बहुत ही छोटा था, लेकिन आज के समय में, आज के तारीख में ये विश्वविद्यालय बहुत ही बृहद रूप धारण कर चुका है। इसका बहुत ही विकास हो चुका है। यदि यहाँ पर एजुकेशन की बात करें तो दूर दराज के, दूर दूर के लोग यहाँ पर आकर के विद्यार्थी विद्या का अध्ययन करते हैं। इस विश्वविद्यालय में अलग-अलग प्रकार की संकाय हैं, जहाँ पर अलग-अलग विषयों की पढ़ाई होती है, अध्ययन होता है। चाहे वो वोकेशनल सिस्टम हो, चाहे वो नॉर्मल ग्रेजुएशन हो, या चाहे पीएचडी हो, कंप्यूटर हो, टेक्नोलॉजी हो, कंप्यूटर हो, सभी विषयों की पढ़ाई, चाहे इंजीनियरिंग पढ़ाई हो, सभी विषयों की पढ़ाई विधि विधान से होती है। अपनी गुणवत्ता के लिए, अपनी एजुकेशन के लिए, एजुकेशन सिस्टम के लिए ये विश्वविद्यालय लगभग मध्य भारत में बहुत ही प्रसिद्ध है। यहाँ पर बहुत ही सुविधायुक्त छात्रावास हैं, जो अलग-अलग क्षेत्र में मौजूद है। यहाँ का कैंपस इतना खूबसूरत है कि आप यदि घूमने आएंगे तो घूमते ही रह जाएंगे। देखिए कितना खूबसूरत कैंपस। अच्छी पुस्तकों से बढ़कर संसार में और कोई श्रेष्ठ मार्गदर्शक नहीं हो सकता। विद्या एक अमूल्य धन है जिसको कोई नहीं बांट सकता। इस प्रकार के विषयों को साक्षात्कार करते हुए विश्वविद्यालय महात्मा गांधी चित्रकूट ग्रामोदय विश्वविद्यालय आज के समय पर अपनी गुणवत्ता और विद्या अध्ययन के लिए ख्याति प्राप्त कर चुका है।
ये लगभग 300 से 400 एकड़ में फैला हुआ है। जैसे हम चित्रकूट में प्रवेश करते हैं, खासकर सतना तरफ से आते समय, तो चित्रकूट के प्रवेश करते ही सबसे पहले हमें इस विश्वविद्यालय के दर्शन होते हैं और जिनके सामने राम दर्शन है। देखिए कितना खूबसूरत विश्वविद्यालय। ये विश्वविद्यालय चित्रकूट में मौजूद है। यहाँ पर यदि किसी भी विद्यार्थी को विद्या अध्ययन करना है तो आप गूगल में महात्मा गांधी चित्रकूट ग्रामोदय विश्वविद्यालय सर्च करके वहाँ का डिटेल और कितने प्रकार का एजुकेशन होता है, इन विषयों की बृहद जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। ये नानाजी देशमुख की मूर्ति है। ये मेन गेट है। नमस्कार।